एक दिन गाव में एक मोटे से हीरे का हर पाया गया। सभी लोग देखकर हैरान हो गए और उसका मालिक ढूंढने लगे। फिर हीरे का हर राजु ने लिया और उसे अपने पिता के पास ले गया। हो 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 तो दोस्तों कैसे हो तुम सब मैं तो ठीक हूँ और बताओ सब बरिया चल रहा है ना बरसात का मौसम है बारिस भी हो रहा है और चुट्टी भी है सब बढ़ाई ठीक से कर रहा हो ना ममी पपा का बात सुन रहा हो ना तो दोस्तों मेरे चैनल आपको कैसा लग रहा है मेरा चुट्टकुला आपको कैसे लग रहा है मुझे जरूर बताना कॉमेंट करके और जो वीडियो देख रहे हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्यूंकि मैं नया नया चुट्टकुला रोज लेके आता हूँ और नया स्टोरी भी लेके आता हूँ कार्टून वाला आज मैं एक स्टोरी सुनाऊंगा आप सबको जो एक बच्चे राजू का है तो बच्चा है पर इतना इमानदार है कि क्या बोलू ठीक है चलो आओ देखते हैं उसका स्टोरी कहानी एक गाओ के एक छोटे से लड़के नामक राजू की है राजू बहुत ही सच्चा और इमानदार था उसकी यह आदत उसके गाओ के लोगों के बीच मशूर थी एक दिन गाओ में एक मोटे से हीरे का हर पाया गया सभी लोग देखकर हैरान हो गए और उसका मालिक ढूंडने लगे फिर हीरे का हर राजू ने लिया और उसे अपने पिता के पास ले गया राजू के पिता ने देखा कि हीरे का हर उसके लिए बहुत बड़ा आर्थिक संपत्ती हो सकता है लेकिन वह सच्चा और इमानदार बच्चा है उन्होंने राजू से कहा बेटा तुम इस हीरे का हर अपने लिए नहीं रख सकते हमें इसे गाव के सरपंच के पास ले जाना चाहिए ताकि यह गाव के विकास में मदद कर सके डॉट राजू ने अपने पिता की सलाह मान ली और हीरे का हर गाव के सरपंच के पास ले गया सर्पंच ने इस हीरे का हर गाव के लिए समर्पित कर दिया और गाव के विकास में इसका उप्योग किया इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि सच्चाई और इमांदारी हमारे जीवन में हमेशा महत्वपूर्ण होती है हमें कभी भी छल करने का प्रयास नहीं करना चाहिए बलकि हमें हमारे समाज और समुदाय के लिए भी योगदान करना चाहिए सच्चाए हमें सफलता और समाज में सम्मान प्राप्त करने में मदद करती है तो दोस्तो आज का स्टोरी कैसा लगा आप सबको मुझे पता है कि आप सबको पसंद आया तो आप भी राजू की तरह बनिये और दूसरों की मदद करे और दूसरों के चीज अगर आपको मिले तो उसे जरूर लोटाए उसका इस्तेमाल ना करे ऐसे ही करके आप इमानदार और अच्छे इंसन बन पाओगे जीवन में ठीके चलो दोस्तो आज के लिए बाए वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को आउन करना मत भूलना टाटा दोस्तो फिर मुलकात होगा नया चुटकुलाई या स्टोरी लेके अच्छा लेप अच्छा लेके चैनल को लेख ऑना